नमस्कार भैया, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं महा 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 महादिव्य कार्यक्रम Jyotish Zara Hat Ke। आपके साथ मैं हूं आपका एस्ट्रो फ्रेंड संतोष संतोषी। भाई साहब, ये कार्यक्रम कार्यक्रम नहीं है, अपने आप में तहलका है। लोग इतना इस कार्यक्रम से जलन रखने लगे हैं कि अनाप शनाप आकर के बकते हैं। मतलब इतना सीधा सीधा तर्क देता हूं, वो ले आते हैं किताब की बातें जबरदस्ती जबरदस्ती। अभी एक हमारा पुराना कार्यक्रम है काले धागे का, जिसमें होता ना लड़के लड़कियां आजकल फैशन है काला धागा पहनते हैं। उनसे पूछो क्यों, तो बहुत लोग कहेंगे काला धागा है, तो वो कॉमनली बोल देते हैं कि नजर ना लगे। बहुत लोग कहेंगे कि पैर में दर्द था, किसी ने बता दिया, तो देखी देखा पाप, देखी देखा धर्म। तर्क समझ में नहीं आएगा लोगों को। तो हमने वीडियो डाला, उसमें इतना बेकार बेकार के कमेंट लोग लिखे हैं कि उफ, क्या कहा जाए। तो ये घटा घटोपचंद लोग हैं, खास तौर पर घटा घटोपचंद लोग हैं जो इस कार्यक्रम से महा ईर्ष्या भाव पाल चुके हैं। जो पीला कपड़ा पहनकर, दाढ़ी रखाकर, बड़े-बड़े टीके लगाकर और बीस ठो माला पहनकर इसमें अपनी विद्वता समझते हैं, गंदे वाले। खैर, परमात्मा माफ करे। ये प्यार हम आप लोगों को बता रहे हैं, हम किसी की ना आलोचना कर, आलोचना नहीं कर रहे हैं, बता रहे हैं, लेकिन ऐसा होता नहीं। आप लोग को अवेयर कर रहे हैं कि आप लोग किसी के पहनावे पर उसको ज्ञानी ना समझिएगा। ज्ञान एक अलग विषय है। ये थोड़ी ना कोई उज्जर कोट पहन लिया तो डॉक्टर है बन गया, लॉजिक। तो कोई बीस ठो माला पहन लिया तो इसका मतलब वो बहुत ग्रहों का जानकार नहीं हो गया, या कोई टी शर्ट पहन लिया है तो वो बिल्कुल ग्रहों के बारे में बोल नहीं सकता। This is a subject only, ये एक विषय है। जैसे जूलॉजी है, जैसे केमिस्ट्री है, जैसे बॉटनी है, जैसे आर्कियोलॉजी है, जैसे सोशियोलॉजी है, जैसे यही सारी चीज़ें, <laughs> केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, अलजबरा है, जस्ट लाइक एस्ट्रोलॉजी। इसका ना तो किसी ब्राह्मण से मतलब है, न किसी पंडित से मतलब है। यह एक विषय है। इस विषय में ईश्वरीय कृपा से कोई भी पारंगत हो सकता है। इस विषय की पारंगतता में कोई भी चीज महत्वपूर्ण नहीं है, ना तो टीका, ना तो जनेऊ, न टीका न जनेऊ, कोई भी चीज इसमें महत्वपूर्ण नहीं है। ना तो कुर्ता, ना तो टी शर्ट, ना तो लंगोट, ना तो धोती। इस विषय के लिए सिर्फ ईश्वरीय कृपा अनिवार्य है। वो जिस पर बरस जाती है वो ज्योतिषी बन जाता है। यही लॉजिक है, यही अंतिम सत्यता है। क्या जब से विश्वविद्यालय हुए हैं उससे पहले कोई ज्ञानी नहीं होता था, कोई जानकार नहीं होता था? जब से डिग्रियां बंटने लगी तभी से लोग जानकार हैं, तभी से ज्ञान चला है क्या? ज्ञान इससे पहले भी था, डिग्री युग से पहले भी ज्ञान था। लॉजिक है। बृहस्पति आपकी कुंडली में किसी भी तरह से हो, कैसा भी हो, कैसा भी हो, महत्वपूर्ण स्थान रखता है, क्योंकि पूरी कुंडली में एक गुण ऐसा होता है जो सिर्फ बृहस्पति के पास है, और वो है विवेक। गुणों का राजा विवेक। विवेक किसे कहते हैं? उचित अनुचित समझने की क्षमता। यही जीवन का सार है। तो आज रात बारह बजकर पांच मिनट पर, मतलब पांच तारीख की अल सुबह, चार की रात पांच की सुबह, सुबह कितना? मध्यरात्रि जीरो जीरो फाइव, बृहस्पति धनु राशि में मूल नक्षत्र में ट्रांजिट कर रहे हैं, जहां पर उनका स्वागत पहले से ही रह रहे दो किराएदार शनि और केतु कर रहे हैं। शनि केतु बृहस्पति के किराएदार इसलिए हैं क्योंकि वो घर बृहस्पति का है। तो पूरा थक हार करके बृहस्पति लगभग तेरह वर्ष बाद जब अपने घर वापस आ रहे हैं तो वहां पर ये दो ग्रह जो स्वागत करेंगे ये बहुत मन से स्वागत नहीं करेंगे, क्योंकि इन दोनों ग्रहों के लिए बृहस्पति एक तरह से शत्रुवत है। एक तम है तो एक सत है, एक अंधेरा है तो एक उजाला है, ज्ञान का उजाला। लेकिन अब चूंकि किराएदार है, वो रह रहे हैं कुछ दिन के लिए, बचा है कुछ दिन अभी, फिर आगे बढ़ेंगे, तो ऐसी स्थिति में मजबूरी है स्वागत करने की। क्यों ना हम लोग भी स्वागत करें बृहस्पति का, क्यों ना जो समय बचा है उस समय में हम तैयारी करके और बृहस्पति के जब पांच तारीख की अल सुबह है, चार की रात पांच की सुबह, बृहस्पति प्रवेश कर रहे हों, तो इस शरीर रूपी कुंडली के धनु राशि में उनका एक विलक्षण स्वागत करना है। हर व्यक्ति करे, हर सदस्य करे, घर में पांच लोग हैं तो पांचों करें, एक दिन का बच्चा है तो भी करे, सौ साल के बुजुर्ग हैं तो भी करें, हर किसी के लिए अनिवार्य है। और मित्रों, इसका रिजल्ट मिलेगा, मैं बोलता हूं मिलेगा, हंड्रेड परसेंट मिलेगा। चैलेंज है, आपके अनुसार नहीं मिलेगा, मैं सिद्ध करूंगा जब आएंगे। कैसे? उस घटना के बाद चार नवंबर की रात बारह बजकर पांच मिनट अर्थात पांच नवंबर की अल सुबह आप ये उपाय कर लीजिएगा और रिजल्ट हमें बताइएगा। उपाय क्या है? तीन गांठ साबुत हल्दी का लेना है, सब पर तीन सिंदूर की बिंदी लगाना, सिंदूर बिना गीला किए लाल वाला सिंदूर समझ लीजिएगा। बिंदी लगाने के लिए ये राइट हैंड के इंडेक्स फिंगर का इस्तेमाल करना, जो लेफ्टी है वो लेफ्ट हैंड का इंडेक्स फिंगर लगाएगा, बट जो दाहिने हाथ से काम करता है राइटी है, वो राइट हैंड के इंडेक्स फिंगर से सिंदूर लाल वाला तीन तीन बिंदी लगानी है तीनों गांठों पर, एक दो तीन। इसके बाद इसे पीले धागे में गांठ लगाकर थोड़ा सा माला टाइप का बनाना है, जहाँ तीनों गांठ हल्दी की ऐसे बंधी हो एक दूसरे के साथ। इसे गांठ लगाया हल्दी में, टाइट लगा दीजिएगा दो तीन बार लपेट कर, फिर गांठ लगाया, फिर थोड़ी दूरी पे तीन तीन चार चार अंगुल की दूरी पे तीनों हल्दी लगा देनी है और ऐसे पहन लेना है पीछे पीले धागे में, और पहनकर ओम ब्रीम का सात बार जाप करना, ओनली सेवन टाइम्स, मतलब मैक्सिमम पाँच से छः सेकंड लगेगा। ओम ब्रीम ओम ब्रीम ओम ब्रीम ओम ब्रीम ओम ब्रीम, बस दो से तीन सेकंड। अब ये ठीक बारह बजकर पांच मिनट पे कर लेना है। फिर इसको निकाल कर पूजा स्थान पर रखिए, बोलिए बृहस्पति देव भगवान की जय, बोलो विष्णु भगवान की जय।
काम पूरा भाई साहब निकाल के फिर पूजा स्थान पर साल भर के लिए रख दीजिए, तो दिया जला दीजिएगा रतिये में, उसी दिया को ऐसे देखते हुए जाके सो जाइएगा। भगवान बृहस्पति की सब पे खूब कृपा रहे, आप सब विवेकवान बने, हमारी शुभकामनाएं हैं। कार्यक्रम को दबा के शेयर कर दीजिएगा, हर किसी के जीवन में खुशहाली आए यह सद्भाव रखिएगा। हमारा आपका प्यार अमर है, अमर रहेगा। Always love you all, take care, keep smiling. नौ दस ग्यारह तारीख कलकत्ता में, बाईस तेईस नागपुर, चौबीस पच्चीस रायपुर, चंडीगढ़ और इंदौर की भी तारीखें आ गई हैं, नोट कर लीजिएगा। नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।